आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पा लो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
जानते हैं, ऐसा लगता है मानो हम सदा कुछ प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं। हम सफलता प्राप्त करने का प्रयत्न करते हैं। आज चर्च जाकर आशीष प्राप्त करूँगा। हम लोगों से कहते हैं कि आपने पवित्र आत्मा पाया है? क्या आपने चंगाई प्राप्त की है? क्या आपने जय पाई? हम लोगों से पूछते कि उन्होंने प्राप्त किया या नहीं, परंतु वास्तव में आप बाइबल में ऐसा कथन नहीं देखते हैं। बाइबल स्वीकार करने के बारे में कहती है। स्वीकार करना, आप कहेंगे इनमें क्या बड़ा अंतर है? इसमें सचमुच काफी बड़ा अंतर है, क्योंकि पाने का अर्थ है परिश्रम और संघर्ष द्वारा हासिल करना। और यदि आपके जीवन में परिश्रम और संघर्ष ही सब कुछ है तो आप जीवन का आनंद नहीं ले सकेंगे। होता यह है कि जब सब कुछ कठिन हो जाता है तब सब निराशाजनक बन जाता है। प्रभु चाहता है कि हम दिव्य विश्राम प्राप्त करें। उसका अर्थ ये नहीं कि सब कुछ आसान होना चाहिए, वरन अर्थ है कि हर कठिन कार्य को पवित्र आत्मा के द्वारा आराम से किया जा सकता है यदि प्रभु का अनुग्रह और अभिषेक उस पर रहे। अतः पाना का अर्थ है परिश्रम और संघर्ष द्वारा हासिल करना। यह हमारे ऊपर चीजों को ढूंढ निकालने का बोझ रख देता है। निश्चित रीति से कार्य करने के लिए परिस्थिति तैयार करना पड़ता है, परंतु स्वीकार करने का अर्थ है थैले की तरह जो भी डाला जाए सब कुछ अपने में ले लेना। अब मैं आपसे पूछती हूँ, इनमें से कौन सा आपको भाता है? परंतु ऐसे अनेक लोग हैं जो स्वीकार करना नहीं जानते, नहीं जानते कि दूसरों से कैसे स्वीकार करें और परमेश्वर से कैसे प्राप्त करें। परमेश्वर के बारे में एक बात आपको जानना है कि प्रभु बिकाऊ चीज नहीं है। आप उसे खरीद नहीं सकते, आप दया को खरीद नहीं सकते। अनुग्रह का अर्थ है मुफ्त और योग्यता से बढ़कर। आप करुणा को खरीद नहीं सकते, क्योंकि करुणा मसीह की कीमत से प्राप्त परमेश्वर की संपत्ति है। करुणा पवित्र आत्मा की सामर्थ्य है जो बिना मूल्य के हमें मिलता है, ताकि उन कार्यों को आसानी से करने में मदद मिले जिसे संघर्ष और कठिन प्रयास से नहीं किया जा सकता। वो मुफ्त है। उद्धार मुफ्त है, करुणा मुफ्त है और दया मुफ्त है। आप उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते सिवाय उसे स्वीकार करने के। अनुग्रह मुफ्त है। आप अनुग्रह के योग्य नहीं हो सकते। यदि आप अनुग्रह के योग्य बनने का प्रयत्न करें तो वह अनुग्रह नहीं होगा। <laughs> क्षमा मुफ्त है। आप क्षमा के योग्य नहीं हो सकते। मैं मानती हूं कि कई बार हम विश्वासी न रहकर भिखारी बन जाते हैं और हम प्रभु से भीख मांगते हैं कि वो हमें कुछ दे या हमारे लिए कुछ करे जिसे हम कभी प्राप्त ना कर सके। ये कहा नहीं जा सकता कि कितने लोग प्रभु से माफ़ी मांगते हैं और कभी उस माफ़ी को नहीं प्राप्त करते हैं, तथा कभी-कभी हम कई सालों तक उसे खींचते रहते कि प्रभु मुझे क्षमा कर, प्रभु मुझे क्षमा कर, मुझे क्षमा कर। हम कभी रुककर ये नहीं कहते कि मैंने पा लिया, मैं उस माफ़ी को प्राप्त करता हूं। आमीन। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मैंने रविवार और सोमवार के दिन आराम करने के लिए अपनी एक योजना बनाई और दूसरों के जीवन की कठिनाइयों से संबंधित दो तीन फ़ोन आए कि उन्हें मेरी मदद की ज़रूरत है। तो आप जान सकते हैं कि एक प्रचारक होने के बावजूद भी मैं हर समय हर बात पर सौ प्रतिशत दैविक प्रतिक्रिया नहीं करती हूँ। यद्यपि लोगों के लिए मैं दुखी होती हूँ, मैं प्रतिक्रिया करने में असमर्थ रही जब ऐसी परिस्थिति आई कि मुझे अपनी योजना बदलनी पड़ेगी। अतः यहाँ आते हुए मुझे लगा कि मुझे पश्चाताप करने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं अपने हृदय में किसी विषय को रखकर उसके माध्यम से प्रचार करूं। <laughs> यहाँ आने से पहले मैं ध्यान रखती हूँ कि मेरा रास्ता साफ है। इसीलिए मैं कहती हूँ, और प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ कि ऐसी बुरी तथा स्वार्थ भरी विचारधारा को रखने के लिए मुझे क्षमा कर, और इसी क्षण मैं तुझसे माफी चाहती हूँ। मैं तेरे अनुग्रह की मांग करते हुए <coughs> इसी क्षण उसे स्वीकार करती हूँ। मैंने कई साल पहले जाना कि मैं प्रभु से ऐसी बहुत सी चीजें मांग रही थी जिन्हें पा नहीं रही थी, और ये कि मैं विश्वासी नहीं बल्कि भिखारी थी। ये मेरे लिए जीवन को बदल देने वाली बात थी, क्योंकि ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिन्हें प्रभु हमें केवल मुफ्त में ही देता है और हम उससे यूं ही स्वीकार करना नहीं जानते, क्योंकि हमें सिखाया गया है कि हमें चीजों को कमाना है और उसके योग्य बनना चाहिए। कई बार दूसरों को प्रभु द्वारा आशीषित होता देखकर लोग जलते हैं यदि उनकी नजरों में वे उस आशीर्वाद के योग्य ना रहें। और हम एक दूसरे से कहते हैं, तुम इसके योग्य नहीं हो, मैं तुम्हें अच्छी तरह से जानता हूं, तुम इसके योग्य नहीं, तुम हर हफ्ते चर्च भी नहीं जाते। ऐसी विचारधारा की हमें हर चीज के योग्य होना है एक धार्मिक विचारधारा है। धार्मिक लोग ऐसा ही सोचते और महसूस करते हैं। Yesu के काल में फरीसियों की सोच ऐसी ही थी। वे नहीं चाहते थे कि बिना योग्यता के कोई कुछ भी प्राप्त करे। यूहन्ना के नवे अध्याय में बताया गया Yesu द्वारा चंगा किया गया जन्मांध लड़के से नाराज होने का कारण भी यही था, क्योंकि वे नहीं सोचते थे कि वो स्वस्थ होने के योग्य था। उसने तुम्हें क्यों चंगा किया? उसने तुम्हें कैसे चंगा किया? नहीं, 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 नहीं।
क्या आप कभी ऐसे व्यक्ति से नाराज हुए जिसे प्रभु आशीष देता और आपके विचार से वह उसके योग्य ना हो? आप कहेंगे हाँ मुझे ऐसा नहीं लगता है। मैं यकीनन कहूंगी कि आप ऐसा करते हैं और आपको उसका एहसास भी नहीं होता। मुझे याद है बहुत समय पहले, धन्यवाद प्रभु, वो बहुत समय पहले की बात है, मेरी एक सहेली थी जो मेरे ख्याल से मुझ जैसी धार्मिक नहीं थी और मैं कहूँगी कि मैं ये नहीं जानती थी कि सच्ची आध्यात्मिकता क्या थी। तब मैं सोचा करती थी कि उसमें बहुत से काम, नियम, कानून और पक्का लेखा रखना होता है और मैं नहीं सोचती थी कि वो मुझ जैसी आध्यात्मिक है। वो नियमित रूप से चर्च नहीं जाती थी, उसने ज़्यादा कुछ दान नहीं दिया था, उसने मेरे जैसे उतना अधिक धार्मिक कार्य नहीं किया है ना। ये बड़ा रोचक कि प्रभु हमारे हृदयों को देखता है। आप बहुत से अच्छे कार्य कर सकते हैं, परंतु यदि आप उसे सूखे मन से तथा बुरी मनोवृत्ति से करें तो किसी का भी महत्व नहीं रहेगा। बाइबल कहती जब वे आग से होकर गुजरते हैं वे सब भस्म हो जाते हैं, क्योंकि प्रभु न केवल ये देखता है कि क्या कर रहे हैं, वरन ये भी कि क्यों कर रहे हैं। मैं उससे भी कुछ अधिक कर रही थी, परंतु उनमें से अधिकांश मैं अच्छे भाव से नहीं कर रही थी, मैं लोगों को आकर्षित करने के लिए करती थी, ना कि पूरी तरह प्रभु की आज्ञा मानकर। अतः यदि वो प्रभु की पूर्ण आज्ञा को मानकर छोटा सा कार्य भी करे, उसका वो कार्य प्रभु के लिए बड़ा काम है और गलत भाव से मेरे द्वारा किए जाने वाले अनेक बड़े कामों से वो प्रसन्न नहीं होता। मुझे सिर दर्द नहीं है, मैं ये देख रही हूं कि आपको है या नहीं। मैं प्रभु से प्रार्थना कर रही थी कि एक फर कोट मुझे दे दे जो मैं चाहती थी, परंतु मुझ में ना तो चरित्र है, ना सहनशीलता, ना मुझ में आत्मा का फल है। फिर भी प्रभु से फर कोट पाने का विश्वास रखती थी। कभी कभी हम ऐसे ही मन रहते हैं। क्या मैं आपकी गवाही सुन सकती हूँ? आप में से कुछ कुछ चीजों के लिए विश्वास कर सकते हैं जिसकी कि सचमुच आपको जरूरत नहीं है, और उसे ना पाने का कारण याकूब चार में बताया गया है, हम दुष्ट एवं स्वार्थी भावनाओं से मांगते हैं। खैर देखिए, मैं ऐसी बहुत सी चीज़ें मांगती थी जिनकी मुझे ज़रूरत नहीं थी और प्रभु ने मुझे एक सबक सिखाया। मैं प्रभु से फरकोट मांग रही थी। एक दिन मेरे दरवाजे की घंटी बजी और वहां मेरी पड़ोसिन थी, उसके हाथ में बड़ा बक्सा था और वो खुश थी। उसने कहा, आपको विश्वास नहीं होगा कि प्रभु ने मुझे क्या दिया है। उसने उस व्यक्ति का नाम बताया और फिर उसने कहा कि प्रभु ने उसे ये मुझे देने को कहा। उसने बक्सा खोला और उसमें मेरा फर कोट था।
मुझे याद है कि मैंने सोचा उस स्त्री ने गलत जगह पर उसे दे दिया है, क्योंकि वो लड़की हमारे घर के बगल में रहती थी। मैंने मसीही कार्य करने की कोशिश की जो हम करते हैं। ओ प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की महिमा हो, ओ मैं आपसे बहुत खुश हूँ, धन्यवाद Yesu. और अंदर ही अंदर सोच रही थी प्रभु इसी वक्त इसे मेरे घर से बाहर निकाल दे। अर्थात मैं अंदर से गुस्सा और जलन कर रही थी तथा सोच रही थी कि तू कैसे उसे ये फर कोट दे सकता है, उसकी चाल चलन को देखकर कैसे दे सकता है, ये उचित नहीं है, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा। मैं आपसे कहती हूँ, यदि सचमुच Yesu ने मुझे अपना वचन नहीं सिखाया होता तो मैं सचमुच एक अच्छी फरीसी जैसा बन जाती। आप लोगों का क्या ख्याल है? आलोचनात्मक, निर्णायत्मक, ये रहे मेरे नियम, इनका पालन करो, नहीं तो करुणा की उम्मीद ना रखो, पहली बार में ही वो कार्य करो जो उचित है। हम्म, प्रभु की महिमा। हमें सीखना है कि कैसे स्वीकार करना चाहिए और प्रभु से मुफ्त में पाना चाहिए, और ये भी जानना चाहिए कि प्रभु जो कुछ हमें देना चाहता है उसके हम योग्य नहीं हैं और ना ही दूसरे उसके योग्य हैं। परमेश्वर की भलाई मनुष्य को मनफिराव की ओर ले चलती है। किसी की भलाई करना, उन पर दया दिखाना, उनके लिए कुछ करना जिसके लिए वो योग्य नहीं है या जिसके लिए उन्होंने प्रयास ही नहीं किया, उसे उन्हें देने पर वे कहते हैं कि वाह, आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं? इसलिए कि मैं आपसे प्रेम करता हूं। कुछ दिनों पहले एक घटना घटी जो इसका एक उदाहरण है कि बिना वजह के किसी की मदद करने पर उनका जीवन सचमुच बदल देता है। मैंने दुकान में एक स्त्री को कान की बाली खरीदते देखा। मैं उस स्त्री को नहीं जानती थी, कभी देखा नहीं था, शायद कभी देख भी नहीं सकूंगी। और मुझे लगा कि प्रभु कह रहा है उसको वो बालियां खरीद दो। आजकल चीज़ें ऐसी है, मैंने सोचा मैं उसे नहीं जानती कि उसके पास जाकर कहूं, सुनिए मैडम, मैं आपको ये बालियां खरीद कर देना चाहती हूं, न जाने उसने मेरे बारे में क्या सोचा होगा। हम्म?
<laughs> आप समझ रहे होंगे तो। <laughs> और मैं चली गई। मेरे जीवन में प्रभु की आज्ञा मानने में मुझे लंबा समय लगा, यहाँ तक कि यदि मुझे लगे कि मैं मूर्खों की तरह हूँ, परंतु मेरे जीवन में थोड़ी श्रद्धा है। और एक काम जिसे करने से मैं डरती थी वो ये है कि एक बार प्रभु ने मुझसे जो कुछ करने को कहा उसे करने से मैं नहीं घबराती। मुझे ये डर नहीं कि वो मुझे ठेस पहुंचाएगा, वरन ये कि मैं अपने जीवन में महान आशीषें खो दूंगी। क्योंकि जब कभी प्रभु चाहता है कि हम दूसरों को कुछ दें या उनके लिए कुछ करें, वो कभी हमसे कुछ छीन लेने का प्रयत्न नहीं करता। वो कोशिश करता है कि वो हमें ऐसी जगह ले जाए जहां उनके लिए और हमारे लिए कुछ विशेष कार्य कर सकें। उस स्त्री के साथ कोई था और वास्तव में मेरे साथ मेरी सहेली थी, इसलिए मैं उसके पास गई। मैंने अपने पर्स से पचास डॉलर निकाला क्योंकि मैं नहीं जानती थी कि उसकी कीमत क्या थी, और मैंने कहा सचमुच प्रभु ने मुझे आशीष दी और मैं दूसरों को आशीषित करने में आनंद लेती हूँ और मुझे लग रहा है कि प्रभु मुझसे आपके लिए ये खरीदने को कह रहा है। और मैंने उसे रुपए दिए। उसने कहा नहीं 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 नहीं, ऐसा मत कीजिए, अरे नहीं नहीं। और मैंने कहा मुझे ऐसा करने दीजिए, इससे मुझे आनंद मिलता है। प्रभु चाहता है कि मैं आपको आशीष दूं। मैंने उसके हाथ में थमा दिया और मैं निकल पड़ी। खैर, मैं नहीं जानती थी, नहीं जानती थी कि वो स्त्री मुझे पहचानती थी, बिल्कुल नहीं जानती थी कि वो मेरे बारे में जानती है। तो इस प्रकार से एक लंबी कहानी है और मैं कुछ बातें भूल गई हूँ। अच्छा होता कि मैं उस गवाही को अपने साथ रखती। मैंने उसे किसी को दे दिया कि वे पढ़े और वापस नहीं मिला, परंतु जैसा भी हो वो स्त्री अपनी पड़ोसिन से ये कहानी सुनाने लगी और कहा टीवी पर आने वाली ये स्त्री बहुत ही महान है और जानते हैं हम चाहते हैं कि संसार के सामने हम महान दिखें और हम उन्हें बिना किसी वजह के भलाई करने के द्वारा उन्हें दिखा सकते हैं कि महान है लोगों की भलाई करके। आमीन। ये एक प्रकार से एक लंबी कहानी है, परंतु हुआ ये कि वो एक दो घंटे अपने पड़ोसियों से गवाही देने लगी और मेरे टेलीविज़न कार्यक्रम को देखने लगी। तो देखिए, आप कभी जान नहीं सकेंगे कि किसी के लिए बिना किसी वजह के कुछ भलाई करने पर आप कितने अद्भुत कार्य कर सकते हैं। हमें दूसरों की भलाई करने के लिए कोई वजह नहीं ढूंढनी चाहिए और प्रभु जब हमारे लिए कुछ करता है तो किसी वजह से नहीं करता है। मैं पूरे मन से विश्वास करती हूँ कि प्रभु हमारे लिए बहुत कुछ करना चाहता है जिसकी हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते, परंतु वास्तव में हम उसे प्रभु से प्राप्त करना नहीं जानते जिस रीति से वो हमें देना चाहता है। लूका अठारह सत्रह कहता है, आपको एक बालक की भांति स्वर्ग राज्य को स्वीकार करना चाहिए। चलिए उसे देखते हैं। लूका अठारह सत्रह।
मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कोई स्वीकार ना करे, सभी कहिए स्वीकार। आपको आश्चर्य होगा कि आज आप कितनी बार इस शब्द को अलग अलग वचनों में देखेंगे। देखिए, ये नहीं कहा गया है मैं तुमसे सच कहता हूँ यदि कोई परमेश्वर के राज्य को प्राप्त ना करे। और इस बात पर मैं जोर देना चाहती हूँ क्योंकि आपको ये समझ लेना चाहिए कि ये बिल्कुल अलग कार्य है। संघर्ष करना, कार्य करना, कष्ट उठाना, कोशिश कर रही हूँ, संघर्ष कर रही हूँ, मैं कुछ खोज निकालने का प्रयास कर रही हूँ, परंतु स्वीकार करना मुझे आरामदायक स्थिति में रखता है। आह, अब मैं जीवन का आनंद लेने को आजाद हूँ। मैं एक और वचन पढ़कर सुनाऊँगी जिसमें बिल्कुल यही बात कही गई है। मैं तुमसे सच कहता हूँ, यदि कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की भांति स्वीकार न करे तो वो उसमें कदापि प्रवेश न करने पाएगा। क्या आप जानते हैं, मैं मानती हूँ कि अनेक लोग यूँ ही उद्धार पाए हैं, परंतु सचमुच वे कभी राज्य के लाभों को नहीं प्राप्त करते, क्योंकि वे नहीं जानते कि उसमें कैसे प्रवेश करें। मैं मानती हूँ कि ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने उद्धार पाया है, परंतु वे अपना जीवन दोष और दंड में बिताते हैं जिसे प्रभु ने पहले से क्षमा कर दिया है, परंतु उन्होंने कभी उस क्षमा को स्वीकार नहीं किया। बाइबल कहती है परमेश्वर का अनुग्रह हर दिन नया है। मैं नहीं जानती कि वो उसे हर दिन नया क्यों बनाता है, इसलिए कि हम कल के अनुग्रह को पूर्ण रूप से ले लेते हैं। आमीन। अतः यदि उसके द्वारा पहले दिन बनाई गई चीज़ों को हम प्रयोग कर लेते हैं तो वो उसे नया बना देता है, क्योंकि वो चाहता है कि हम बहुत अनुग्रह पाएं। इसीलिए हमें बालक की भांति स्वर्ग राज्य का स्वागत करके उसे स्वीकार करना चाहिए। और मैं कुछ आपको दिखाना चाहती हूँ। लॉरा, मेरी मदद करो। मैं एक मिनट के लिए यहाँ कुछ छोटे बच्चों को बुलाना चाहती हूँ। मैं ऐसे किसी को यहाँ नहीं चाहती जो आठ या नौ साल से ऊपर, या जो छोटा लड़का है, यदि वो खुद यहाँ आने से डरता है तो उसे आप ले आइए। और कहीं कोई क्या है, छोटा बच्चा है, ठीक है, आप यहाँ आ जाइए। लॉरा, उठकर मेरी मदद करो, क्योंकि मुझे केवल, मुझे ऐसा कोई नहीं चाहिए। ठीक है, उसे ऊपर ले आओ। बहुत अच्छा, कम ऑन। मुझे केवल कोई शायद आठ या ऐसे ही कुछ चाहिए। उसे एक सेकंड के लिए यहाँ ले आइए। ओ ठीक है, ठीक है। हे हाय, ठीक है, इतने बहुत हैं, बहुत हैं। मैं चाहती हूँ कि आप एक लाइन में खड़े हो जाएं। <laughs> नहीं, मैं आपको कुछ दिखाने जा रही हूँ। <laughs> ठीक है, हम इन्हें यहाँ खड़ा करेंगे। हाँ, बहुत हो गए, <laughs> मुझे और रुपए चाहिए। <laughs> लॉरा, तुम मेरी मदद नहीं कर रही हो। <laughs> बच्चे मुझे घेरे हुए हैं। <laughs> <laughs> मैं और बच्चों को नहीं ले सकती, केवल इतने ही। मुझे और भी रुपए दो। धन्यवाद। <laughs> ठीक है, ठीक है। अब ओ सो स्वीट, <laughs> इसने मुझे खरीद लिया है। <laughs> ठीक है, ऐसा करना है। अब यहाँ, मैं यहाँ आपको एक परीक्षा दिखाना चाहती हूँ। ठीक है, आप सब बहुत सुंदर दिख रहे हैं। मैं आपके सामने खड़ी नहीं हो सकती, मैं आपको ये देना चाहती हूँ। क्या ये बिल्कुल ठीक है? मैं ये आपको दूंगी और मैं आपको देने वाली हूँ। ये लीजिए, प्रेज द लॉर्ड। क्या ये अच्छा है? मैं आपको दो दूंगी, ठीक है? ओह, प्रेज द लॉर्ड। क्या आप खुश हैं? हे Good, ठीक है, आपको अच्छा लगा? ठीक है, आप ले लीजिए, हम आपको और भी देंगे। आप कुछ बड़े हैं, ये ले लीजिए। ये कैसा है? कोई दुखी नहीं, सब मुस्कुरा रहे हैं। Praise God.
I love you.
अच्छा, आपका स्वागत है। प्रेज द लॉर्ड, आमीन। इससे हम सब खुश हैं। वाह, अद्भुत। यहाँ देखिए, ये लो आपके लिए कुछ पैसे। आप ये तक नहीं जानते कि पैसा क्या है, आप ये ले लीजिए। आमीन। ए, क्या आप जानते हैं कि इससे क्या करना है? आप सब ये जानकर बहुत खुश होंगे कि क्या करना है।
I love you, Joyce.
धन्यवाद, बहुत बढ़िया, ये लीजिए। आमीन। आप ये ले लीजिए। ओ धन्यवाद, मैं भी आपको चाहती हूँ, ये ले लीजिए। धन्यवाद, ये लीजिए। आप यहाँ हैं? Praise the Lord. Hmm, glory. ओ यहाँ, यहाँ खड़े छोटे लड़के को कुछ देते हैं, उसे ऊपर ले आइए। ऊ, आप ये लीजिए। आपको कैसा लग रहा है? अब सुनिए, आप में से कुछ को और भी मिलेगा। आपके लिए एक और, एक और, एक और है। आपके पास दो हैं, मैं आपको एक और दूंगी। आपके लिए एक और है। हमें इन सबको दूर करना होगा। आमीन। ये रहा एक और, आप ये लीजिए। ओ, यहाँ एक खूबसूरत बच्चा है, आप ये लीजिए। प्रेज द लॉर्ड। ओ भाई, अब मिल रहा है। ओ हालेलुया। ओ, ओ, हम इसके बारे में क्या सोचते हैं? चलिए ठीक है। अब मैंने ऐसा क्यों किया? बाइबल कहती है आप बच्चे की भांति स्वर्ग राज्य को स्वीकार कीजिए। एक ने भी ये नहीं कहा जरा रुकिए, मैं इसकी योग्य नहीं हूं। <laughs> देखिए, एक ने भी मेरे उपहार को इनकारा नहीं, एक ने भी संदेह से मुझे नहीं देखा। मैंने सिर्फ सुना धन्यवाद, मुझे अच्छा लगा, धन्यवाद, मैं आपसे प्रेम करती हूँ। एक ने यह भी कहा कि वो <laughs> आमीन। आप लोग जा सकते हैं, मैं आपको पैसे देकर धन्य करना चाहती हूँ। आमीन। ऊ, प्रभु की महिमा हो।
आज मैं आपके लिए प्रार्थना करूँगी कि परमेश्वर आपको ग्रहण करना सीखने का अनुग्रह दे, शरीर की मांगों से छुटकारा मिले और संघर्ष का अंत हो और वो आपके लिए कुछ करे। प्रभु, मैं अपने दर्शकों के लिए प्रार्थना करती हूँ Yesu के नाम में। प्रार्थना है कि वे तनाव से निकलें, संघर्ष समाप्त हो, तेरे विश्राम में प्रवेश करें, तेरी दया ग्रहण करना सीखें, क्षमा ग्रहण करें, उद्धार मिले, ज़रूरत हो तो पवित्र आत्मा से शक्ति ग्रहण करें, ज़रूरत हो तो अपनी चंगाई ग्रहण करें। मैं धन्यवाद देती हूँ प्रभु कि तू हमें निरंतर दिए जा रहा है और नहीं चाहता कि कुछ पाने के लिए हम संघर्ष करें, मगर हमें ग्रहण करना है तो अपने दोस्तों और सहभागियों के साथ सहमत हूँ Yesu के नाम में कि आज से वे ग्रहण करना आरंभ करेंगे, आरंभ करेंगे अनुग्रह की तेरी निःशुल्क भेंट ग्रहण करेंगे Yesu के नाम में, आमीन। जीवन में आनंद कीजिए। प्रभु आशीष दे।